जपी किष्णा आज आपना सुझाब बताईए वंदे ब्रज वस्वंद राम ब्रज की जो सेवा है ये ठाकर जी की ही सेवा है क्योंकि ब्रज में तत्तीक वस्तो स्यामा स्याम को स्वरोग है तो यहां यम्नामिशन के तत्वापधान में जो इतना सुंदर और दिव्य और भ वाणी का विसे नहीं है उसकी हम जितनी सराना करें उतने सब्द कम पढ़ जाएंगे ठाकर जी की साक्षात सेवा है और पूरे यम्नामिशन को ठाकर जी ऐसे ही बल प्रदान करते रहें कि ये सेवा नित्य नरंतर सदा सरवदा चलती रहे ऐसी सुब कामना है कुछ दो हमारे हित अर्वन्स महाप्रभू की संप्रदाय में तो ठाकुर जी के ही स्वरूप हैं साक्षात और बहुत पद आवली में बाबा ये वर्णन भी ब्रक्षन सोहीं दियो गए वहा है रसिक नी रसमे रहत गढ़ी रसमे रहत गढ़ी रसिक नी रसमे रहत गढ़ी कनक बेल ब्रस भान नंद नी श्याम तमाल चड़ी ठाकुर जी जो है वो श्याम तमाल की जैसे हैं और प्रिया जी जो है वो कनक बेल हैं कनक बेल ब्रस भान नंद नी श्याम तमाल चड़ी रसमे रहत गढ़ी रसिक नी रसमे रहत गढ़ी यह जो ब्रक्षय है रसवरूप हैं और हमसब कूर्शी रास बनता है इसलिई किसे और जितनी भी ठाकूर जी केनारे और कुले लीला हैं अभी जैसे फूल बंगला की लिया सब तक ब्रक्ष नहीं होसंगे तब तक फूल नहीं हो सकते जतनी भी सेवां है ये ब्रज की सेवा प्रकृती की सेवा ये सब ठाकुर जी की ही सेवा है और सब कुझन की और यमना जी के किनारी की सेवा है तो हम पूरे यमना मिसन की टीम को बहुत-बहुत सुबकामना देम है कि ये कार ऐसे ही ठाकुर जी कराते रहे और ये कार बहुत आगे तक बड़े और सब यामे देखे कोई भी कार है वो ट यहां जितने भी कारे करता हैं चाहिए वो एक छोटे से सफाई कर्मचारी से ले करके और चेर्में जो साम है वहां तक बंसल जी तक जिस सब भागीदार हैं और थाकुर जी सब की सेवा को देख रहें और सब को अपनी भक्ति अपनी सक्ति और प्रेम लक्षणा बक्ति अरकना है जै श्री कृष्नमें